देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन दिया है, क्या आकृति में त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज पी क्यू आर समरूप हैं? यदि हाँ तो कारण बताइए। पूछा है दोनों त्रिभुज समरूप हैं कि नहीं, अगर समरूप हैं तो कारण बताइए। तो देखिए हम लोग देखते हैं इसमें दो कोण बराबर हैं। अगर इस त्रिभुज को उल्टा हम लोग ऐसे घुमा दें, ये वाला इधर आ जाए, ये वाला केवल इधर आ जाए, तो देखिए ये एक्स और एक्स दोनों एक ही है, संगत कोण ही दिया है ये। देखिए यहाँ जेड और जेड बराबर हैं, एक्स अगर उल्टा करना तो एक्स और एक्स बराबर हैं, तो ये तीसरा। अब तीसरा हम लोगों को निकालना, अगर ये तीनों कोण बराबर होंगे तो हम लोग कह सकते हैं त्रिभुज समरूप होगा। तो हम लोग कोण सी कैसे निकालेंगे और कोण क्यू कैसे निकालेंगे देखेंगे दोनों बराबर हैं कि नहीं। जब त्रिभुज के तीनों कोण बराबर रहेंगे तो हम लोग कह देंगे दोनों त्रिभुज समरूप हैं, क्योंकि एक ही चीज होना चाहिए बराबर, या तो कोण तीनों संगत बराबर हो या तो भुजाएं समान अनुपात में हो कोण ये संगत वाले। तो हम लोग ये कोण कैसे निकालेंगे, देखिए लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी में, पहले हम लोग इस त्रिभुज में निकाल रहे हैं कोण सी, तो हम लोग जानते हैं त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल होता है 180 अंश। तो वहां से हम लोग कोण सी निकालेंगे। देखिए कैसे लिखेंगे, कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी बराबर होता है 180 अंश, ये आप लोग जानते हैं। ए का मान देखिए दे दिया है जेड, तो ए के जगह पर लिखेंगे जेड प्लस बी के जगह पर दे दिया है एक्स, तो एक्स लिखेंगे प्लस सी हमको निकालना है तो ऐसे ही रहने देंगे, बराबर 180 अंश। अब देखिए जिसको निकालना रहता है तो उसी को बाएं तरफ रहने देते हैं, बाकी संख्याओं को दाएं तरफ भेजते हैं, ठीक है। तो इस दोनों को हम लोग दाएं तरफ भेजेंगे, इधर केवल कोण सी को रहने देंगे, तो कोण सी बराबर हो जाएगा 180 पहले से है। और हमने बताया आप लोगों को जब संख्याएं इधर जाती हैं बराबर के दूसरे तरफ तो चिन्ह बदल जाता है, प्लस में रहेंगी तो माइनस में हो जाएंगी, ठीक है। तो ये देखिए जब इधर ले आएंगे दोनों को हम लोग एक साथ कर लेते हैं, एक ही बार ले जा रहे हैं तो, तो जब इधर लाएंगे तो माइनस में हो जाएंगे, प्लस में है तो ऐसे लिख लेंगे जेड प्लस एक्स, दोनों लाएंगे तो यहाँ देखिए प्लस है तो यहाँ माइनस कर लेंगे। तो ये देखिए सी का मान हमने निकाल लिया इतना। अब लिखेंगे त्रिभुज पी क्यू आर में, पी क्यू आर में इसमें भी हम लोग निकालते हैं कोण क्यू को, अगर दोनों ये बराबर आ गया, अगर ये देखिए कोण सी इतना आया, अगर कोण क्यू भी उतना ही आ जाएगा तो हम लोग कहेंगे बराबर है। तो कोण क्यू निकालेंगे, कैसे लिखेंगे, कोण P प्लस कोण Q प्लस कोण R बराबर 180 अंश। हम लोग जानते हैं त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल 180, पी क्यू आर है तो 180। P का मान देखिए दे दिया है Z प्लस Q का मान नहीं दिया है तो Q यहाँ रहने देंगे, फिर प्लस R का मान देखिए दे दिया है X बराबर 180 अंश। अब देखिए हमको यहाँ से Q का मान निकालना तो Z और X को उधर भेजेंगे तो दोनों प्लस में उधर कर लेंगे, तो यहाँ हो जाएगा Q बराबर 180 माइनस, इस दोनों को एक साथ भेज रहे हैं तो हम लोग ब्रैकेट में लिख लेंगे Z प्लस X। तो देखिए C का मान भी आ गया इतना ही, 180 माइनस Z प्लस X, Q का भी मान आ गया 180 माइनस Z प्लस X। देखिए दोनों बराबर हो गए। तो यहाँ लिख सकते हैं क्या, इसलिए कोण C बराबर कौन है, कोण C के बराबर कौन है, कोण Q है। तो जब दोनों बराबर हो गए, ये भी बराबर है, मीन्स तीनों कोण बराबर हैं, तो त्रिभुज समरूप है। तो यहाँ आंसर में क्या लिखेंगे, त्रिभुज ए बी सी, देखिए त्रिभुज ए बी सी ऐसे त्रिभुज लिख सकते हैं, और त्रिभुज पी क्यू आर, और त्रिभुज पी क्यू आर समरूप हैं। अब कहा है कि यदि हाँ तो कारण बताइए, तो हाँ हमने कह दिया कि समरूप हैं, तो कारण में क्या लिखेंगे, लिखेंगे कि दोनों त्रिभुजों के सभी संगत कोण बराबर हैं। दोनों त्रिभुजों के सभी संगत कोण बराबर हैं, इसलिए ये दोनों त्रिभुज क्या हैं, समरूप हैं। हम लोगों ने कारण भी लिख लिया। ये हमने इसलिए किया है, देखिए दो कोण तो बराबर दे दिए थे, तीसरा नहीं दिया था, तो तीसरा हमने निकाला कैसे, 180 में से हम लोग इसको घटा दिए जोड़ के, 180 में से इसको जोड़ के, तो बात वही हुआ। इसको आप लोग कोशिश करेंगे नहीं भी लिखेंगे तब भी काम चल जाएगा। आप लोग ये लिख सकते हैं यहाँ इसके जगह पर, इतना नहीं करना पड़ेगा ये।
ये तो लिखना जरूरी है कारण, ये आप लोगों को अगर नहीं लिखना चाहेंगे तो इसके जगह पर कर सकते हैं कि त्रिभुज के दो कोण बराबर हैं, त्रिभुज के दोनों संगत कोण बराबर हैं दोनों त्रिभुज के, इसलिए तीसरा कोण भी बराबर होगा। इतना आप लोग लिख सकते हैं इसके जगह पर, और ये लिख लेंगे तब भी सही है। अब अगला क्वेश्चन इस चैप्टर का क्वेश्चन एट लास्ट क्वेश्चन है, उसको भी देखते हैं। तो अब देखिए क्वेश्चन नंबर एट दिया, 20 मीटर बराबर एक सेमी मानकर एक खेत का आकार आकृति में दर्शाया गया है। तो 40 मीटर बराबर एक सेमी मानकर खेत का नया आकार आप अपनी अभ्यास पुस्तिका पर दर्शाइए। इसमें केवल फिगर बनाना है, तो कैसे बनाएंगे थोड़ा सा ध्यान देंगे। कह रहा है कि 20 मीटर बराबर एक सेमी, ये देखिए इसको कितना माना गया है, 20 मीटर बराबर एक सेमी, मीन्स इसमें से एक सेमी को माना गया है 20 मीटर। ध्यान दीजिएगा, ये पाँच पाँच सेमी, तेरह सेमी, बारह सेमी है, एक ही सेमी बराबर कितना होगा, 20 मीटर। आगे आप लोगों को कह रहा है कौन सा फिगर बनाना है, देखिए अब कह रहा है आप लोग इसी फिगर को बनाइए, यहाँ ये उतना ही रहेगा पाँच तेरह बारह, इतना ही सेमी है, इसको यहाँ बनाइए, लेकिन क्या मान के 40 मीटर बराबर एक सेमी, यहाँ 20 मीटर मान के बनाया गया है एक सेमी, आप लोगों को बनाना है 40 मीटर बराबर एक सेमी। तो यहाँ देखिए ध्यान देंगे, यहाँ जब मीटर बढ़ रहा है 20 मीटर से 40 मीटर हो रहा है, तो फिगर को छोटा करना पड़ेगा तभी मेंटेन होगा। जैसे मान लीजिए इस फिगर में ऐसे समझते हैं हम, अगर ये दो सेमी दिया हो, अगर ये दो सेमी, अभी एग्जाम्पल के तौर पर आप लोग समझिए दो सेमी, तो एक सेमी का 20 मीटर, तो दो सेमी का कितना होगा, 40 मीटर होगा। जब एक सेमी यहाँ अगर मान लीजिए दो दिया रहता एग्जाम्पल के तौर पर, तो एक, एक सेमी का 20 मीटर है, तो दो सेमी का कितना होता है, 40 मीटर होता है। लेकिन फिगर अब कैसे बनाना है, अब एक सेमी का ही 40 मीटर, तो अगर मान लीजिए ये दो सेमी है तो हम लोग अब यहाँ एक बनाएंगे तभी तो 40 बराबर होगा। जब दो का 40 हो जा रहा है तो यहाँ एक ही बनाना पड़ेगा, मीन्स छोटा बनाना पड़ेगा। अभी समझते हैं आप लोग, देखिए कैसे फिगर जो बनाएंगे, जब यहाँ एक ही का 20 मीटर, यहाँ एक का 40 मीटर, बहुत बड़ा हो रहा है तो ये कम हमको करना पड़ेगा फिगर, आधा आधा सबका बनाएंगे। देखिए कैसे, ये बस हाथ से खींच लेना, आप लोगों को रचना नहीं करना है, ऐसे एक त्रिभुज बना देना है। अब देखिए ये जो त्रिभुज बनाएंगे ये 5 सेमी है तो 5 का आधा कितना होता है, ढाई, ढाई को लिखते हैं 2.5, तो यहाँ हम लोग बनाएंगे कितना, 2.5 सेमी। यहाँ 13 सेमी है, 13 का आधा होता है आप लोग जानते हैं साढ़े छः, साढ़े छः कैसे लिखते हैं, छः दशमलव पाँच सेमी को।
और फिर देखिए ये 12 सेमी, 12 का आधा होता है कितना, 6 सेमी। अब हम लोग समझ लेते हैं क्यों हमने आधा बना दिया इस फिगर को इस तरह से। बस वही बनाना है, नया आकार अपनी अभ्यास पुस्तिका पर तो हमने बना दिया। कैसे देखिए, यहाँ क्या था, एक सेमी का 20 मीटर, अब यहाँ देखिए 12 दिया है, एक सेमी का कितना है 20 मीटर। अगर हम इस 12 सेमी को 20 मीटर में बदलना है तो 12 गुणे कितना करना पड़ेगा, 20, तो हो जाएगा एक सेमी बराबर 20 मीटर, तो 12 सेमी बराबर 12 का 20 में गुणा कर लेंगे 240 मीटर। मीन्स ये कितना दिया है 240 मीटर। अब तो ये भी तो 240 ही होना चाहिए। अब हमको कह रहा है कि 40 का बनाना है तो हम लोग आधा अगर नहीं करेंगे तो बराबर इसके कैसे होगा। अब 6 सेमी कर दिया हम, 40 का एक सेमी है तो देखिए एक सेमी बराबर जब 40 है तो 6 सेमी बराबर 240 मीटर हुआ। देखिए दोनों बराबर ही होना चाहिए। मीन्स हमको फिगर क्या करना पड़ेगा, आधा कर देना पड़ेगा। इसी तरह इसका आधा, इसी तरह से इसका आधा, तो हो गया। तो ये चैप्टर देखिए कंप्लीट हो गया, इसमें केवल फिगर ही बनाना था। तो अब इसके बाद आप लोग अगला चैप्टर देखेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही।